हुआ तो पूर नमस्कार स्वागत है आप सभी काजी चीनि जहारखन के स्वेश भीए टिने मैं हूँ आपकरे साथ दीजिश मारे रूबरू होते हैं आज की खास खाबों से एच छीर आईससी कंपनी एवं मजदूरों के हीद के मध्य में ज़ए पांच सुत्री मां को लेकर आज खार्शिला के विधायक रामदा सुरे ने कंपनी के अध्यास्ता प्रबंध में देशा के नाम पर कंपनी के प्रभारी महाप्रवंदर संजे सिंग को इंग्यापन इस दोरान जग्रिस का टटक वरांग महाली मिर्तुंजे यादा कानु सामान विक्तंपेश्णा स्वमाई स्वरेन प्रधान स्वरेन समेठ काफी संख्या में ज्यामों रिपकई नेता ओपस दे थी पहला मांग ये है कि लूड़ डाउन का दर्मियान सवी माज़ों का प्रमेंट मार्स चक का प्रमाग हो चुका है है लेकिन आपरिन का प्रमेंट अभी जग बाकि है हम लोग न माय रहा ह। कि सबैसंग अप्रिन-मह का कर दर्मियान बहुतन किया जा है कि दूसरा हम लो माग रखे हैं यहाँ पर सुद्धा लीज का मामले में जो एक तिस मास ताकि इसका लीज शमाप्त हो चुका है उसके बाद लीज नवीकरण की परकिरिया जारी है हम लोग नमाग राखा है कि सुद्धा लीज का नवीकरण अविलम कराया जाए जो भी शरकार का परकिया है उस परकिया को फुल फिल करते हुए रीच करन जल्द से जल्द किया जाए इस आईएस जो होस्पिटल है इस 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 उसको घर्षिला में सुचारू से कराने के लिए हमने परमंदन से मांग किया इसे कम यहां पर दो गो वाटर दिया जाए जिससे यह घर्षिला अनमंडल में करीब बाइस जाठ का मजदूर के रूप में जाने जाते हैं जो काम करते हैं विविन कंपनी में विविन कॉंस्ट्रेक्शन में विविन जगह प्राइविट में उसका एक इहां पर क्यांप हो जिसका यहां से लोग पियेस आइस के लिए उहां पर आपको आदिर्पूर गाना जादा जानना परता जो तीस किलो मेटर इसलिए इस गार्षिला अनमंडल में एक पियेस आइस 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 आइक आइका इहां कारले खोला जिसके पूल रूप्स एटीटमेंट शोटा मटा टीटमेंट उसके कम से कम दॉस्ट बैड हो रहा है यहां चिकित्षा हो और हम लोग ने यहां पर हिंदुस्तान को पर में जो आस्ताइब मैजदूर है जो विभीन कंटेक्टर में अधिन काम करते हैं उसको रेगुलियर रोलाइ आज माने प्रोटेशन ने काम दिया जाता है उसको प्रोटेशन ना करके पूर्ण रूप से मेजदूर को महिना बरकारज दिया जाए यही शाज कि यह हम लोग आज हिंदुस्तान का सेमडी को लिके जिये हैं और माध्याम नहां का इनिट है शंजय सिंग से हम लोग मिल्चर जो उनको माधतर सकते हैं हम लोग में कहा कि 1725 तक शाट लोगडान के अश्तर जिन तक इसका हमें जवाब आना चाहिए यदि 17 के बाद आगर लोगडान बाढ़ जाने के बाद फिर नहां के परिशानी बढ़ेगी मैज़ूर का परिशानी बढ़ेगा और लोग इहां पर मैज़ूर जो है आप इहां पर काम तलासने के लिए पर्यास कर रहे हैं जिसे हमें इहां पर निश्चित रुख से सब्यूर को हम लोग जया कर लिए हमारी सब्कार हैं इसको रोज़ूगा देने के लिए हमारी सब्कार हमार्य परियां रहे हैं और एकिस मार्स के बाद लोगडाउन का दर्मियान जो अभी अप्रीर महा का भी तरफी बात हुआ रहा है इसी के लिए हम लगार जिखे दिये हैं कि लोगडाउन ये केंसरकार करने विश्य लोगडान हुआ है हिंदुस्तान को पर लोग केंसरकारा धिन ही है इसलिए उसका होना चाहिए और मैंदुर कपे मेंट मिलना चाहिए जबता कि अपने परमंधन चुब बैटी सारे कि जो पर हम लोग बातिक कि और परमंधन ने तहा कि हमको जिला परस्तासन उपायक से भी हमारा चिथी आया है कि कोविड-19 पर आप सहता करें कैंसरकार से भी चिथी आई ह अब सहता करें और हम लोग किसी में किसी रूप से राजस्ट्रकार को भी सहता कर रहें किमसरकार को भी सहता कर रहें में आज 35 वार्षिक उत्सव बड़े उत्साह एवं उमांग के साथ ऑनलाइन मनाया दियाताभियों कि यह विद्ध्याले प्रतेक वर्स 12 माई को अपने सभी विद्ध्याले के सद्दस्यों के साथ वार्षिक उत्सव मना दिया रही है जहां यह विद्ध्याले ओनलाइन क्लासस लेकर स्ट्डेंट्स की पढ़ाई को आगे बढ़ा रही है वही विद्ध्याले के प्रधानाचारे स्री इसके मलेक एवं प्रबंधन समीति के मार्ग दर्सन में 35 वार्षिक उत्सव बड़े हर्सो उल्लास के साथ मनाते हुए 11 माई को ओनलाइन भजन संधिया का आयोजन किया लिया तथा विद्ध्याले के सभी सिचगन प्रवन समीति एवं ऑफिस स्टाफ इसमें सामें दूसरे दिन 12 माई के सांस्क्रितिक कारिकरम का संचालन चात्रा प्रिया सरमा एवं चात्र सुब्राज चंजर द्वारा करते ह इसकी सुरुआत गुरू बंधना एवं सरसथिक बंधना से की ततबर सच क स्रिसाथ्ष sedem कोलकाता एवं घार्सिदा सधन के विद्ध्याले से जुड़े सदस्यों द्वारा सुंदर एवं मधुर्भजन किये गए जहां विद्याले प्रशासिका सोभाग गणिरी वाल ने इस कार्क्रे में सक्रिय रूप से जुड़े विद्याले के सस अचीव ने भी मनुवल बढ़ाते हुए संदेज दिया कि ऐसी विशम परिस्तिती में भी हम सब जुड़े हैं ये मात्र गुरुदेव की क्रिपा है। कारिकरम में सक्रिय रूप से भाग लेते हुए अपने सू विचार परस्तुत किये। वहीं कारिकरम का समापन एके पतनायक द्वारा धनिवाद ग्यापन तधागुरुदेव आर्ती द्वारा किया गया। कहेना आया है तर से तेरे कारिकरम में भी डरे नहीं हाटे नहीं। और सबसे इंपोर्टन चीज है कि आज की स्कूल, मैं बड़े-बड़े स्कूलों की खबर है मेरे पास, वो भी खबरा रहे है कि कैसे करना, क्या करना है और जिस तरीके से हम चला रहे हैं, ये काबिले तारीफ है। आज की इस पावल दिवस पर मैं आप सब को बहुत बढ़ाई देता हूं। शुबा माडम, आप है। अमें आशिरवात देने के लिए देवरा सर हैं, तुक्माल सर हैं। अना नजार, बाद अगें वी आप मेट, ये ब्लेसिंग अव गुरुदेव। I thank all the participants of this particular program, my special thanks to Almighty God. धरते सेदा, अमृते धरती देव, आरते सेदे, तो ही रूल। भाषपा नेतासर, घार्षिला विधान सवा के पूरू भाषपा प्रत्यासी लखन माडी गौरा, घार्षिला विधान सवा के जादुगोड़ा अंत्रगत, पूला मारा परचायद, खुंडा कोचा में जरूत मंदों के बिस मोधी आहर एवं मास्क का वित्रम किया लिया। मौके पर मुखरुषम मंडल अध्यास विनोथ सी, लिक्रम सी, दिलिप कुमार, सुपाई कुमार आदिल पस से थे। दोपते परवेक में, इधर आवाब, जरूत में जरूत में जरूत में, विप्रित दिशा से आ रही आनियंत्री तेज रफ्तार कारने, बाइक सवार अमित साओ को जोड़ दार टकर मारी, इस टकर से बाइक सवार बुरी तरह घायल हो गया। अस्थानी लोगों की मदद से 108 एंबूलेंस में चांडिल उपस्वास्थ केंदर इलाज के लिए लाज के लिए जहां उन्हें बेहतर इलाज के लिए जमसेदपुर के एमजीव एस्पताल में रेफर कर दिया गया। इधे पुलिस ने कार को जब्त कर चालो को हिरासत में ले लिया है। चांडिल से GTN के लिए कॉंग्रिस महत्रों के लिए लाज से लेकिस उन्हें है बड़ा साथ और अपर आम बहुत आम स्ट्रेक्शर है। तो इसको क्या रेफर कर रहा है। क्या नाम हो है। पूर्वी सिंभुम की चाकुलिया में कोरोना मरीज के मिलने से स्वास्त विभाग में खरकंप मच गया है। जीले के सब्वी कॉरेंटाइन सेंटर के बिधी वेवस्ता ठिक की जा रही है। जीले में लगतार मज़गूरों का आना-जाना हो रहा है। जिस कारन जीले के स्वास्त विभाग सचे थे। वही चापुलिया में दो कोरोणा मरिद मिलने से चीले में संसे के सितिती बने हुए। जीले में 12 कॉरेंटाइन सेंटर में 24 मरीज कॉरेंटाइन किये गए परेंटाइन पर राथा है चांडिल से संभाधाता पाउरुस महत्वक रिपोर्ट लोग ट्रीट्मेंट के लिए गिया था वेलो ट्रीट्मेंट के उपरां लोग अपना वहां से किसी दरा सरेकला पहुंचे सरेकला से फिर यह सिफ्ट किया गिया तरीगारा ब्रुट्ट्यट्स को है जिए आएगा हैं यहां क्या था तरह का सुवीदा है है कोई चीज का दिकत नहीं है सर्भीदा है क्या यहां पर केंटिंग एक हाने के लिए केंटिंग को बवस्ता है मरिज को लिए है और यहां कि अ किरते हैं व्योग के लिए भी मुल ऑस्ता है को अ कुर खॉ informative पू को का हटे है अने मेरा परी नाल है मकर चंद इस संद्प को फॉ यह कितना कितना ड्रस दो है जमसेद्पुल के कदमा थाना अंत्रकत सास्त्रीनगर में जमीन विवात को लेकर मारपिट का मामला सामने आया है पास के ही रहने वाले दो लोगों ने परिवार के लोगों के साथ मारपिट कारूने गायल कर दिया गाय लोग इलाज के लिए इस्पताल में भरती कराएं गया है। कदमा पुलिस मामले की तकिकात कर रही है। पुलिस मामले के लिए पड़ाथा है। तो तर्वाल लेकाया था आढ़र गाड़ी का पाना था। कि अबो यह नाम आंक अपका श्री नगर थे नंबर हा ना कॉंशा थाना कॉंशा थाना कदमा थाना हाँ हाँ आपके भाई जो है जादव जी को हाँ वो जादब वेज दिया खाली है थो कागज में लिक्के दे दिया क्रिष्णा वेलफेर सुसाइटी और भवानी बॉइस कलब रामाधीन पागान के त्वारा लगातार अप्रेल से सेवा सीविर चलाया जा रहा है जिसमें 300 लोगों को भोजन कराया जा रहा है आज भी कई छेतरों में रहत कारिच चलाया गया इस औसर पर मुक्रुप से राजत के जीला अध्याच अंभिका बनर जी लरंसी यादव से क्रिष्णा वेलफेर सुसाइटी के सग्रस जिनारदर सी राजकुमार सतीस यादव कमले सियादव उमेशी विमलेशी सूरेशी संध भी कनेशी अधिक कुमार, हुपिंद्र सरमा, सन्जीत कुमार, तापस मल्लीक ओम परकास यादव, मिठलेशा, जीतिक्टेँद्र सरमा समय समित्. काफी संखिया में लोग उपस्तितीक काफी संख्तिती संधि जमसितपुर से जीतेनीच के लिए संवाध आ द Universal की एक पास पास के छेत्र को जीला प्रसासन द्वारा कंटेन्मेंट जोन खोशित कर बैरिकेडिंग कर दी गई है। तथा उक्ट छेत्र में आवागवन को फुंदा बर्जित कर दिया गया है। उपायुक सीरी रवी संकर्शुकला तथा SSP स्री एम तमिल वानन की निगरानी में दोनों संक्रमितों के विश्तित कांटेक्ट ट्रेसिंग की जा रही है। पूरे कंटेन्मेंट छेत्र को सनिटाइज किया जा चुका है। उपायुक ने बताया कि संकर्वितों के प्रतेक्ष या अप्रतेक्ष रूप से संपर्ख में आने वाले को चीनित किया रहा है। एवाँ एंट्रेंच जाता था सांस लेने में तकलिक जैसी समझ से आकि जांच की जा रही है। प्रयास है कि अनसंभावित संकर्मित ब्यक्ति यदी हो तुन्हें तदकल चिनित कर आइसलेट करते हुए चिकिट से सुविधा दी जा सके। अथिसाथ कंटेंवेंट जोन या वफर जोन के समझ में स्वास्त विभाग का जो दिसानेवित से उसका पालन किया जा रहा है। बैरिकेडिंग की जा चुकी है। लोगों को घरों से निकलने के अनुमति नहीं है। कंट्रोल रूम का गठन किया गया है। वलेंटियर के माधियम से आवैसक वस्तुकी आपूर्ती कंटेंवेंट जोन में घर-घर की जाएगी। वहीं जमस्कितपूर के वरिय पुलिस अधिजक ने बताया कि ये दोनों कोरोना संक्रमित के कुष्टी होने पर कंटेंवेंट जोन वफर जोन में करिब 1400 से लेकर 1500 परिवार आएंगे। इस चेत्री में बैरिकेडिंग कर दी गई है। कंटेंवेंट छेत्री के कुल साथ पिकेट में 24 घंटे तीन पाली में सुरक्षा कर्मियों की तैनाती की गई है। किसी भी बैक्ती के आवाजा ही वर्जित है। सिर्फ सरकारी कर्मचारी साफ सखाई करने वाएं लोग या वलेंटियर ही इस चेत्री में अपनी गतिविती जारी रख पाएंगे। कर रही है और उन लोगों कुछ दिट किया जा रहा है जो कि इनके डारेक्ट या इंडारेक्ट कांटेक्ट में आए होंगे। अबर इंट्यूएंचा और सीवियर इट्रेश्पराइट्री जो सिम्टम से उसकी वियाच की जा रही है साथी साथ हमका कैमफल लिया जा रहा है। और इस प्रकार से ये प्रयास है कि ग्रुदी आँफ हम ने संभावट संक्रमेज साथा से और यहां पर पैरिकर्टी का काम अर्मुस्ट का कम लिए को इसके अगले चरण में एक कंट्रोल रूम का गशन किया गया है, जिस कंट्रोल रूम के माध्यम से, वालटी उसके द्वारा जो भी आवश्यक्त वस्तू है, उनकी आप मुश्यस में शिक्राई जाएगी, और कंट यह जो चकुलिया में, दो पाजिटिव पैशन्स हम लोग को कल सामने आया हैं, तो कल रात में ही पूरा प्रशाशन इसमें मुश्ते ही से काम किया है, हम लोगों को जो है टीमच हॉस्पिटल में शिफ्ट करा दिया गया है, और टोटल कंटैन्मेंट जोन और बफर जोन के हम लोग पूर्टल करीब 14-1500 आसपास परिवार है, तो उसी में अब भी प्रशाशन के द्वारा अच्छे पहल करके ने वर्क आउट कर लिया गया है, तो इस एरिया में हम लोग पूरा जगा पे बैरिकेडिंग लगा रहे हैं, करीब 6-7 जगा पे हम लोग से लेके बहुत सारा सामान जो भी है, वो सब हम लोग को अपना कुछ से पॉलेंटर के माधिम से महया कराया है, तो इसमें हम लोग को टोटल साथ पिकेट में 24 गंडे तीन पाली में हम लोग सुरक्षा दे रहे हैं, ड्रॉपकेड के साथ है, इसमें किसी भी आदमी जाने क के लिए भरजित है, एकसेप्ट जो इहां पर सफाय खर्मचारी हैं, और जो सरकार वाला जो काम करने वाला है, जो वालेंटर है, उनी लोग को जा सकते हैं, वागी कोई पब्लिक को यहां पर मुव्मेंट आलोग नहीं है, और सभी चेक पोस्ट में, जो बैरिगेडिंग चेक पोस्ट में, अमनों को 24 गंडे पोलीस रहेगी, तब तक मतलब वो संतूष्णी नहीं है, किसी पब्लिक को अमनों जाना नहीं दाएगा, किसी अगाग उचाना नहीं है, किसी बचली की नहीं है, किसी पोस्ट में जाना नहीं है, किसी चेक पोस्ट में उत्यूच कंशीच. हुआ हुआ है